Hello students, क्या हल चल? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और CA Foundation की preparation बहुत जोरो शोरो से कर रहे होंगे तो ये मैं वीडियो लेके आँ हूँ CA Foundation accounting paper के लिए on the topic How to attempt true false based question in your accounting paper और ये आपके exam में 12 marks के लिए आते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखना बहुत जरूरी हो जाता है तो आईए start करते हैं सबसे पहले हम लोग बात करें कि यहाँ पर हमें पर question में कहाँ पर true false का question place होगा तो जब आप अपना question paper open करेंगे सबसे पहले आपको question paper में यही दिखने वाला है क्योंकि ये question number first का part होता है which is a mandatory question तो ये question आपके लिए और भी ज़्यादा important है because आप इसको बिल्कुल भी skip नहीं कर सकते this is a part of your mandatory question number first जो आपको 20 marks का आता है उसमें आपका first part state with reasons whether the following statement are true or false के उपर पूछा जाता है जिसमें आपके पास यहाँ पर six statements या six parts होंगे of two marks each मतलब 12 marks के लिए आपसे ये वाला true false का question पूछा जाएगा now the thing is that how to present this answer of that question इस question को हम लोग कैसे present कर सकते हैं तो present करने का हमारा तरीका क्या होगा आप statement को read करेंगे और उसके बाद आप लोग लिखेंगे कि whether it is true or whether it is false और सिर्फ true false लिखने से बात नहीं बनेगी आपको इसको one or two lines में इसकी साथ में आपको reasoning भी देनी है without reasoning you won't fetch marks बिना reason लिखे आपको marks नहीं मिलने वाले reasoning is absolutely required यह optional नहीं है यह बिलकुल बिलकुल लिखनी है मैं बहुत बार बच्चों के answers देखता हूँ उसमें सिर्फ उन्होंने true false लिखा होता है but that is not appreciable आपको reasoning साथ में देनी है क्योंकि यहाँ पर question में भी क्या लिखा हुआ होगा state with reasons सिर्फ true false से बात नहीं बनेगी sir अम लोग इसकी कैसे preparation कर सकते है यह को preparation करने से पहले दो बात ध्यान में रखना जो मैं आपको अल्रीडी बता चुका हूँ पहली बात what should not be done क्या आपको नहीं करना आपको skip नहीं करना reason लिखना reason लिखना आप बिलकुल भी skip नहीं लिखेंगे करेंगे आपको जितना भी जैसा भी जो भी समझ में आ रहा है जिस बेजिस पे आपने true false लिखा आप उसी को अपनी language में reasoning की form में भी लिखेंगे और साथ में यहां पर अगर आप true false की जगा right करते हैं yes no या correct incorrect correct मतलब तो उसका भी वह ही है आपको ये बिलकुल भी follow नहीं करना आपका answer should again be in the form of true false only जब आपसे question true false के manner में पूछा गया है तो आपका answer भी true or false के manner में ही होगा वहां पर हम लोग yes no या correct incorrect बिलकुल भी नहीं लिखेंगे ये चोटी चोटी बाते हैं जो आपको बहुत ध्यान में रखनी है में भी आप लोग question no first सबसे पहले attempt कर रहे हूँ तो checker भी question no first को सबसे पहले check करेगा और अगर उसको वहां पर कुछ ना कुछ lack दिखा तो obviously आपका impression आपके question paper पे क्या हो जाता है एससर true false किसी particular topic से नहीं आते हैं बलकि वो CA foundation accounting के पूरे course में कहीं से भी पूछे जा सकते हैं तो इसके लिए आपको कोई separately preparation नहीं करनी आपने जैसे भी जो भी theoretical या practical chapter आप complete करेंगे simultaneously आपके true false भी prepare होते जाएंगे if you have that knowledge, you have that conceptual mindset of that particular topic तो ये question bank आपको help करेगा फड़ा वड़ से go through करने में सारे topics के true false के लिए सर यह हमें question bank कहां से मिल सकता है तो ये आपको तीन जगा से मिल सकता है there are three sources to get this question bank these are available at हमारे YouTube channel CA knowledge portal यहीं पर आपको मिल सकता है नीचे link आपको provide कर दिया जाएगा second is mobile application है जो हमारी CA knowledge portal उसमें भी resource section में जाके आपको ये PDF अविलेबल हो जाएगी या फिर जो हमारे telegram channel है CA foundation knowledge portal वहाँ पर भी आपको ये पूरा का पूरा question bank अविलेबल हो जाएगा I hope आप लोग बहुत अच्छे से prepare करेंगे और CA foundation accounting में बहुत अच्छे marks लेके सबको proud feel कराएंगे सो मिलेंगे फिर किसी और वीडियो में Till then goodbye, take care, stay safe and stay blessed everyone